ओम सिरिगाने शेया नमा दोस्तों गनपती समाधान यूट्वीब चैनल में आपका हर दिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 27 अगत सुप्रवार आज के धनूरासी फल के बारे में आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान देना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और मिवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पूर जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे सुरू काने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटिफीशन की पहल को भी दमाए जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पूर वीडियो पहुंच सके तो चैनली दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहीगा आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पोजीटिव रहने वाला है दोस्तों आपका दिन सांदार रहेगा कारोबार में आपको फायदा हो सकता है लेकिन आपको अपने खर्चों पर कंट्रोल रखना होगा आपके सोचेवे काम पूरे होंगे जिया दोस्तों आपके काम से जीवन साती प्रसंद हो सकते हैं ओफिस में आपको कोई नई बड़ी जिमेदारी मिल सकती है आज आप पर काम के बूझ की अधिक्ता हो सकती है जिसकी वज़े से आप ठकान महसूस करेंगे लेकिन आप सारी चीजों को बहतर तरीके से समाल लेंगे आपको लेन देन से फायदा भी हो सकता है किसी काम में अनुबहुई की सला आपके लिए बहतर साबित हो सकती है जिया दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगेटिव बातों के बारे में आप जो भी काम करें काफी सोच समझ कर करें हो सके तो किसी वरिष्ट की सला वस्य ले बोलने से पहले थोड़ा सोच ले कहीं ये बात सामने वाले को बुरी ना लगे आज जीवन साथी से अन्बन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके व्यवसाय और केरियर के बारे में आपका आर्थिक पक्ष पहली क्या पेक्षा और मजबूत होगा व्यापारी वर्ग को अचानक से कोई बड़ा धलाब हो सकता है आपका पूरा ध्यान अपने केरियर को आगे बढ़ाने में रहेगा कारिये चित्र में आपको अच्छी खासी सफलता भी मिल सकती है जियां दोस्तो व्यस्य को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम ठाएंगे दोस्तो बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आप परिवार वालों के साथ कहीं घूमने फृर्णी का प्लान भी बना सकते हैं परिवार की रिष्टों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का शिर्वाद आपको प्राप्त होगा भाई बैनों में आपसे इसने बढ़ेगा प्यार बढ़ेगा घर परिवार में खुशियों का माहुल बना रहेगा आपको अपने विरोधियों से बचकर रहना होगा जीवन साथी के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावत हो सकते हैं विवाई जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आपका जीवन साथी आपकी मदद के लिए तैयार रहेगा जीवन साथी को लाबगा अवसर प्राप्त होगा आपके किसी से मुलाकात दोस्ती में भी बदल सकती है धाम पते जीवन काफी प्रेंपूर बना रहेगा जीन दोस्तों आपका स्वास्त कैस रहेगा स्वासंबंदी समस्याओं से दूर रहने के लिए आप रोजाना व्यायाम करें जिससे पेरों और हातों में सूजन और दर्द की समस्या से बचा सके ये समस्याओं मोसं परिवर्तन से उत्पन हो सकती हैं आपके लिए भैतार होगा नियमित योग करें वियायाम करी, प्रणायाम करी और पूर्ण रूप से स्वस्त्र है दोस्तो, आज आप ये उपाय वाश से करें मालक्ष्मी को लाल जोडा और सिंदूर अरपित करें और नारियल और मिस्रि का प्रसाद बाटे और इसके साथ ये 108 बार इस मंत्र का जाब करी ओम श्री लक्ष्मी नमा ओम श्री लक्ष्मी नमा ऐसा कर्मे बातर से आपकी मनों काम नए सिक्र पूर्ण होंगी दोस्तों आपको मालक्ष्मी का अश्रवात प्राप्त हो कमेंट में जे लक्ष्मी अवस से लिखें धन्यवा दोस्तों आपका दिन सु बोर मंगले मेहू